Welcome to yet another session of our YouTube channel MCQ World. और आज हम डिस्कस करेंगे हिमालयन रिवर के दो और प्रमुख नदियां गंगा और Brahmaputra नदी के बारे में। तो पहले पार्ट में हम डिस्कस किए थे इंडस नदी और उसके सहायक नदी के बारे में। I hope आप उस MCQ, सारे MCQ का अच्छे से प्रैक्टिस कर रहे होंगे। तो अब हम डिस्कस करेंगे गंगा और Brahmaputra के रिगार्डिंग जितने सारे पॉसिबल MCQ आपके एग्जाम में आ सकते हैं उस सारे MCQ के बारे में आज डिस्कस करेंगे। तो first one is the Ganga formed by which two river stream at Devprayag. Ganga nadi किन दोनों नदी के संगम पर देवप्रयाग में बनती है? तो आप ये कंसेप्ट आपका क्लियर होना चाहिए कि गंगा किसी एक पर्टिकुलर नदी का नाम नहीं है। गंगा दो नदी के संगम स्थल पर बनते हैं, मतलब दो नदी मिलके ganga nadi बनाती है। इसका कोई ओरिजिन सोर्स नहीं है, किसी नदी किसी जगह पर ये नहीं निकलती है। तो ganga nadi किसी जगह पर नहीं निकलती है, दो नदी के संगम स्थल पर बनती है क्या? ganga nadi. तो वो दोनों नदी कौन से हैं जो देवप्रयाग उत्तराखंड में ganga nadi का निर्माण करते हैं? वो दोनों नदी कौन से हैं? अलकनंदा और महानंदा, अलकनंदा और भागीरथी, अलकनंदा और यमुना, या फिर यमुना और सरस्वती। सो, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है अलकनंदा और भागीरथी। ये दोनों रिवर मिलके ganga nadi का निर्माण करते हैं। कहाँ पर? उत्तराखंड देवप्रयाग में। देवप्रयाग में ganga nadi का निर्माण होता है किस दो नदियों के द्वारा? अलकनंदा और भागीरथी रिवर के द्वारा ganga nadi का निर्माण होता है। Second one is the origin of the river Alaknanda. Alaknanda का ओरिजिन या फिर सोर्स कौन सा है? सतोपंथ ग्लेशियर, गंगोत्री ग्लेशियर, मानसरोवर या फिर राकस लेक। तो अलकनंदा बहुत ही एक इंपॉर्टेंट रिवर है हिमालयन रिवर का, और ये निकलता है कहाँ? सतोपंथ ग्लेशियर में। और ये भी कहाँ है? ये भी है उत्तराखंड में। अलकनंदा सतोपंथ ग्लेशियर से होकर निकलता है।
उसी तरह भागीरथी का ओरिजिन कौन सा है? Satopanth glacier, Gangotri glacier, Gomukh Gangotri glacier या फिर राकस लेक। सेकेंड और थर्ड में थोड़ा कम कंफ्यूज मत होइएगा, वो थोड़ा प्रिंटिंग मिस्टेक हो गया है, दो एक साथ आ गया है। तो उसका करेक्ट आंसर होगा गोमुख गंगोत्री ग्लेशियर। गंगोत्री ग्लेशियर भी करेक्ट होगा, लेकिन गोमुख और गंगोत्री ग्लेशियर ये ज़्यादा करेक्ट होगा, क्योंकि गंगोत्री ग्लेशियर में से एक जगह है क्या? गोमुख, और वहां से होकर निकलता है क्या? भागीरथी रिवर। भागीरथी गो, गोमुख से और अलकानंदा निकलते हैं सतोपंथ ग्लेशियर से, और ये दोनों रिवर मिलके देवप्रयाग में, जो कि उत्तराखंड में है, बनाते हैं कौन सा रिवर? बनाते हैं गंगा रिवर। तो देवप्रयाग में आने के बाद ना तो अलकानंदा का कोई अस्तित्व रहता है और ना ही भागीरथी का कोई अस्तित्व रहता है। ये दोनों मिलकर बन जाते हैं क्या? ganga nadi. India's highest dam Tehri dam built on which river? Bharat का सबसे ऊंचा डैम है कौन सा? टेहरी डैम, जो कि उत्तराखंड पर स्थित है। तो हमको पूछा गया है कि ये टेहरी डैम जो है वो कौन से रिवर में बना है, कौन से रिवर पर टेहरी डैम इंडिया का हाईएस्ट डैम बना है? अलकानंदा, गंगा, भागीरथी या फिर सोन। तो जो हाईएस्ट डैम है इंडिया का वो है टेहरी डैम, और लॉन्गेस्ट डैम जो है क्या है, कौन सा है? वो है हीराकुद डैम, जो कि उड़ीसा में है, वो बना है महानदी रिवर के ऊपर। लेकिन जो टेहरी डैम है, जो हाईएस्ट डैम है, वो कौन से नदी के ऊपर बना है? वो बना है the river Bhagirathi, option C Bhagirathi river के ऊपर बना है भारत का सबसे ऊंचा dam Tehri dam. Which of the river is common in all Prayag of India? तो हमारे भारत में बहुत सारे प्रयाग हैं। प्रयाग मतलब क्या? प्रयाग मतलब संगम स्थल, जहां पर दो नदी मिल जाते हैं उस जगह को बोलते हैं प्रयाग। तो सारे प्रयाग में से कौन सा एक रिवर है जो कॉमन है, मतलब सारे प्रयाग में एक रिवर जो है वो कॉमन आता है, वो कौन सा रिवर है? अलकानंदा, गंगा, भागीरथी या फिर सोन। इस क्वेश्चन का आंसर आंसर करने से पहले थोड़ा सा हम प्रयाग, कितने प्रयाग हैं और कौन-कौन से हैं ये सब हम जान लेते हैं, उसके बाद इस आंसर को करेंगे। तो हमारे पास बहुत सारे प्रयाग होते हैं। पहला होता है विष्णु प्रयाग, जहाँ पर अलकनंदा और धौली गंगा का समागम होता है। उसके बाद होता है नंद प्रयाग। नंद प्रयाग में नंदाकिनी और अलकनंदा का समागम होता है। कर्ण प्रयाग, कर्ण प्रयाग में पिंडर और अलकनंदा का समागम होता है। और रुद्रप्रयाग, रुद्रप्रयाग में अलकनंदा और मंदाकिनी का समागम होता है। और आखिरी में जो होता है देवप्रयाग, वहां पर अलकनंदा और भागीरथी का संगम होता है, जिसके बाद अलकनंदा और का कोई और अस्तित्व नहीं रहता, वो दोनों मिलकर बन जाते हैं क्या, ganga nadi. तो सारे जो प्रयाग है उस सारे प्रयाग में एक रिवर कॉमन आ रहा है, तो उस कॉमन रिवर का नाम कौन सा है? ऑप्शन इज क्या, अलकनंदा। और हम जो पहले डिस्कस कर चुके हैं अलकनंदा कहाँ से होकर निकलती है? अलकनंदा सतोपंथ ग्लेशियर से होकर निकलती है। Sixth one, which tributary of Ganga known as sorrow of Bihar? Bihar का दुख किस गंगा के सहायक नदी को कहा जाता है? मतलब उस नदी के वजह से बिहार में, जो हमारा भारत का एक स्टेट है बिहार, उस स्टेट में बहुत सारे बन्या आता है, बात्या आता है, उसी की वजह से उस नदी को कहा जाता है sorrow of Bihar. Option is Kosi, Yamuna, Punpun या फिर सोन। तो याद कीजिएगा, याद रखिएगा कि सोरो ऑफ बिहार कोसी नदी को कहा जाता है। कोसी नदी जो गंगा की एक सहायक नदी है, ट्रिब्यूटरी रिवर है, उस नदी को कहा जाता है सरो ऑफ बिहार। उसी तरह सोरो ऑफ गंग, सोरो ऑफ बंगाल किसको कहा जाता है? सोरो ऑफ बंगाल कहा जाता है दामोदर नदी को। ये भी गंगा का एक सहायक नदी है दामोदर। इसे कहा जाता है बंगाल का दुख यानी कि सोरो ऑफ बंगाल, और बिहार का दुख यानी कि सोरो ऑफ बिहार कहा जाता है कोसी नदी को। Seventh one, which of the tributary of the Ganga originated from Amarkantak plateau? Amarkantak के पठार से होकर गंगा का कौन सा एक सहायक नदी जो है वो निकलती है? कोसी, यमुना, पुनपुन या फिर सोन। तो इसका करेक्ट आंसर है अमरकंटक पठार से होकर निकलती है कौन सी नदी? निकलती है सोन नदी। और ये अमरकंटक पठार कहाँ है? ये मध्य प्रदेश में स्थित है।
Largest tributary of the river Ganga, Ganga के सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सा है? कोसी, यमुना, पुनपुन या फिर सोन। तो गंगा का सबसे बड़ा सहायक नदी है क्या? गंगा का सबसे बड़ा सहायक नदी है Yamuna. Yamuna is the largest tributary of the river Ganga. और दो फेमस सिटी हैं जो क्या यमुना नदी के किनारे बसते हैं। वो सिटी कौन कौन सी है? वो सिटी है हमारा कैपिटल दिल्ली और एक है आगरा। आगरा और दिल्ली दोनों ही यमुना नदी के किनारे पर स्थित है। The famous Farakka barrage built on which river? Farakka barrage किस नदी पर बनाया गया है? फरक्का आपने बहुत बार सुना होगा ये नेम फरक्का बोल के। ये किस नदी पर बनाया गया है? ये बनाया गया है ganga nadi के ऊपर। और ये कहाँ पर स्थित है? ये वेस्ट बंगाल, पश्चिम बंग में ये स्थित है। From which state the river Ganga did not passes through? किस स्टेट से होकर गंगा रिवर प्रवाहित नहीं होती है? तो इसका आंसर जानने से पहले, करने से पहले हमको ये समझना होगा कि गंगा रिवर कौन-कौन से स्टेट से होकर गुजरती है। तो पहले ये गुजरती है कहाँ पर? उत्तराखंड पे। उसके बाद आ जाता है उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, उसके बाद झारखंड, बिहार और वेस्ट बंगाल। तो गंगा का जो मुख्य नदी है वो उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, झारखंड, बिहार और वेस्ट बंगाल से होकर गुजरती है। तो बचा कौन? बचा मध्य प्रदेश। तो मध्य प्रदेश एक ऐसी स्टेट है जो जिसके होकर ganga nadi प्रवाहित नहीं होती है। Eleventh one, which of the city not situated of the river Ganga? Ganga nadi के किनारे कौन से एक शहर हैं जो स्थित नहीं है? इस क्वेश्चन को भी करने से पहले हमको ये समझना होगा कि कौन से ऐसा शहर है जो ganga nadi के किनारे स्थित है। तो आइए समझते हैं। ऋषिकेश, हरिद्वार, प्रयागराज, वाराणसी, भागलपुर, कानपुर, बिहार का कैपिटल पटना, ये सब कौन से नदी के किनारे स्थित है? ये सब ganga nadi के किनारे स्थित है। तो कौन सा नहीं है? कौन सा नहीं है? ये है उत्तर प्रदेश का कैपिटल लखनऊ। लखनऊ जो है ganga nadi के किनारे ना होकर गोमती नदी के किनारे बसा है।
Twelfth, which one is the right bank tributary of the Ganga? Ganga nadi के राइट बैंक ट्रिब्यूटरी कौन सा है? गोमती, घाघरा, पुनपुन या फिर कोसी। तो राइट बैंक ट्रिब्यूटरी के लिए हमारे पास एक शॉर्टकट ट्रिक है, आप उसे याद कर सकते हैं। वो शॉर्टकट ट्रिक है यशोदा पुत्र। यशोदा, य से यमुना, सो से सोन, दा से दामोदर और पुत्र से पू से पुनपुन। ये ट्रिक को याद करके आप ganga nadi का राइट बैंक ट्रिब्यूटरी जो होता है वो सब आपको याद आ जाएगा। बस आपको याद करना है यशोदा पुत्र। तो कौन सा नहीं है, तो कौन सा है बोला गया है, which one is right bank tributary of the Ganga बोला है। तो यशोदा पुत्र से कौन सा है यहाँ पर? पुनपुन। पुनपुन जो है एक राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है गंगा रिवर के। लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी कौन कौन से हैं जिससे पहले अधिकतर जी आता है, ये आप याद कीजिएगा। गोमती, घाघरा, गंडकी, कोसी और महानंदा, ये सब राइट बैंक ट्रिब्यूटरी हैं। और लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है यमुना, सोन, दामोदर और Punpun. In Bangladesh the river Ganga known as, जब भारत से निकलकर ganga nadi बांग्लादेश पर चला जाता है तो बांग्लादेश में उसे कौन से नाम से जाना जाता है? उसे भी गंगा कहते हैं या फिर पद्मा बोलते हैं या सरस्वती बोलते हैं या फिर उसे हुसैन सागर बोलते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है बी पद्मा। जब भारत से निकलकर ganga nadi चला जाता है बांग्लादेश में तो बांग्लादेश में उसे पद्मा नदी के नाम से जाना जाता है। Sundarban delta is form by which two river? जो सुंदरबन का डेल्टा है वो किस दो नदी के समागम पर बनता है? किन दो नदी मिलकर सुंदरबन डेल्टा बनाते हैं? गंगा और ब्रह्मपुत्र, दामोदर और गंगा, सरस्वती और यमुना, ब्रह्मपुत्रा और हुगली। तो इसका करेक्ट आंसर है गंगा और ब्रह्मपुत्र दोनों नदी मिला के क्या बनाते हैं? सुंदरबन का डेल्टा बनाते हैं।
ये कहाँ पर स्थित है? ये सुंदरबन डेल्टा इतना बड़ा डेल्टा है कि इसका आधा हिस्सा भारत पर है, भारत पर स्थित है और आधा हिस्सा बांग्लादेश पर स्थित है। ये रॉयल बंगाल टाइगर्स का होम माना जाता है। यहाँ पर बहुत सारे बाघ पाए जाते हैं, टाइगर्स पाए जाते हैं। और ये मैन, इसके इसके जो फॉरेस्ट होता है, इससे जो फॉरेस्ट होता है उसको मैनग्रोव फॉरेस्ट बोला जाता है। By which name the river Brahmaputra called in Tibet China. तो हम बता दें कि ब्रह्मपुत्र रिवर जो है ये चाइना तिब्बत से होकर निकलता है और भारत में प्रवेश करता है। भारत, चाइना और बांग्लादेश, इन तीन देश से होकर हमारा जो रिवर ब्रह्मपुत्र है ये प्रवाहित होता है। तो ब्रह्मपुत्र एक इंडियन नेम है, तो चाइना में तो इसको ब्रह्मपुत्र नहीं बुलाते होंगे। तो जहाँ पर ये स्टार्ट होता है तिब्बत पर, इसको कौन से नाम से बुलाया जाता है? पद्मा, देहांग, पन, पंगपन या फिर सैंगपो। फोर्थ वन में टी साइलेंट होगा, उसको प्रोनाउंसिएशन होगा सैंगपो। तो उसका करेक्ट आंसर है सैंगपो। उसका करेक्ट आंसर है सैंगपो। ब्रह्मपुत्रा को तिब्बत में सैंगपो बोल के बोला जाता है। यहाँ पर खत्म नहीं हो जाता ये क्वेश्चन। जब वो भारत में प्रवेश करता है तो अरुणाचल प्रदेश में उसको कहा जाता है क्या? देहांग। अरुणाचल प्रदेश में उसको कहा जाता है देहांग। और जब फाइनली वो कहाँ पहुँचता है? सादिया आसाम पहुँचता है, उसको कहा जाता है ब्रह्मपुत्रा। उसको कहा जाता है ब्रह्मपुत्रा। और जब वो भारत से निकलकर बांग्लादेश चला जाता है उसको कहा जाता है जमुना। उसको कहा जाता है जमुना, नॉट यमुना, बोला जाता है जमुना। तो सैंगपो बोला जाता है तिब्बत पर। जब अरुणाचल प्रदेश आता है उसको कहा जाता है देहांग। सादिया आसाम पहुँचने के बाद उसको कहा जाता है ब्रह्मपुत्रा। और जब भारत से निकलकर वो बांग्लादेश चला जाता है तो उसको कहा जाता है जमुना।
Largest tributary of the river Brahmaputra. Largest और लॉन्गेस्ट, सबसे बड़ी सबसे लंबी सहायक नदी कौन सी है Brahmaputra के? तीस्ता, सुबनसिरी, लोहित या फिर देहा। तो इसका करेक्ट आंसर होगा Subansiri. Subansiri is the longest tributary of the river Brahmaputra. Subansiri सबसे बड़ी सहायक नदी, सबसे लंबी सहायक नदी है Brahmaputra के। लार्जेस्ट रिवर आयरलैंड, आयरलैंड मतलब द्वीप। जो द्वीप होते हैं प्रायतः कहाँ पाए जाते हैं? सागर, महासागर, इसमें पाए जाते हैं। जैसे कि अरबियन सी में लाक्षाद्वीप हो गया, आ, इंडियन ओशियन में हो गया आपका अंडमान और निकोबार। उसी तरह एक रिवर में भी आयरलैंड पाए जाते हैं, रिवर के अंदर भी आयरलैंड पाए जाते हैं। तो रिवर आयरलैंड में से सबसे बड़ी एयरलैंड कौन सी है? द्वीप, मजूली, न्यू मूरलैंड या फिर बारबाडोस। तो इसका करेक्ट आंसर है option B Majuli. Majuli island जो कि कहाँ पर स्थित है? आसाम पर स्थित है, वो सबसे बड़ी रिवर आयरलैंड है। और ये रिवर आयरलैंड कौन से रिवर पर है? ये Brahmaputra रिवर पर है मजूली आयरलैंड। और उसके साथ ही आज का ये सेशन ख़त्म होता है। और एक क्वेश्चन के बारे में मैंने बताना भूल गया कि वो ganga nadi का दो डिस्ट्रीब्यूटरी रिवर भी है, दो डिस्ट्रीब्यूटरी रिवर भी हैं ganga nadi का। वो दोनों कौन-कौन से हैं? वो दोनों हैं एक हुगली और दूसरा है, आ, भागीरथी। भागीरथी और हुगली जो है ganga nadi का दो, आ, डिस्ट्रीब्यूटरी रिवर है। तो इस सारे क्वेश्चन का आप प्रैक्टिस कीजिएगा। ये सारे के सारे क्वेश्चंस बहुत ही इम्पोर्टेंस है आपके एग्जाम के लिए। और best of luck for your upcoming exams and thank you.